Hello बच्चो, क्या हाल चाल, this is Ope Gupta, your math mentor on this beautiful channel of yours, that is Mathematicia by Ope Gupta, so I welcome you all to a brand new session of case study type questions in which we are doing chapter wise case study questions, तो आज का case study type question कौन से topic पे होने वाला है, उपर देखिए आ चुका है, मतलब matrices and determinant के उपर हम case study वाला question लेने वाले हैं, in fact matrices के उपर लेने वाले हैं, तो चलिए जरा मैं आपको लेके चलता हूँ, तो यह रहा जी आपका case study question, जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं, क्या बोल रहा है, following is a case study type question which carries five subparts, you need to attempt any four subparts, each part will carry equal marks, यानी one mark होगा, आपको चार attempt करने होते हैं, चलिए, यहां मैं तो सारे ही discuss करने वाला हूँ, तो यहां पर देखो भई, matrix के उपर question दे रखा है, पढ़ते हैं जरा one by one, क्या information इन्होंने हमें दे रखी है, ठीक है बच्च ब्रेकिट में बता रहा है, in villages, an NGO hired an advertising agency for generating awareness for the cause, through the house calls, letters and announcements through speakers, ठीक है, the cost per mode of communication is given below, है ना, यानी house call, या letters, या announcement through speakers, जब किया जाएगा, तो उसमें एक communication करने के लिए, कितना खर्चा आएगा, कितना cost आएगा, मतलब एक घर तक पहुँचने के लिए, या एक later post करने के लिए, कितना cost लगेगा, यह यहाँ पर बताया हुआ है, कि per visit, है ना, cost per visit, या cost per communication, for house calls, यह 10 rupees, for letters, और यह announcement के लिए, ठीक है, अच्छा, इसके बाद यहाँ पर आगे क्या दिया हुआ है, the number of contacts, made were as follows in the three villages, तीनों village में, house visited, यानी house call वाला जो काम हुआ, y village में 300, और z village में इतने house visit किये गए, house calls वाला जो काम हुआ, ठीक है, अब letters कितने घरों में डाले गए, village x में देखो, village y में 600 हैं, village z में इतने हैं, और फिर announcements, village x में 200 times, यहाँ village y में 300, और village z में 150, इन सभी information को use करते हुए, हमें question solve करने है, चलिए जरा अगले page में, मैं आ देख रहे हैं, first part में क्या बोला हुआ है, cost in rupees incurred by the NGO for the village x, village x में जो भी उन्होंने awareness के लिए कारिकरम किया, मतलब या तो house call से किया, या फिर latest डाला, या फिर announcement किया, है न, तो यहाँ पर cost कितना पड़ा, village x का, फिर village y का भी पूछा हुआ है, आप देख रहे हैं, और अग third part में देखेंगे अगले page पे, तो village z का भी पूछा हुआ है, एक काम करो, देखो अगर बीना matrix के करना चाहते हो, तो भी कोई दिक्कत नहीं है, मतलब simply na unitary method follow कर लो, समझे कि नहीं, एक house call के लिए, एक house call के लिए 10 रुपए लगे, देखो यहाँ पर लिखा हुआ है, है न तो village x में 200 house calls हुए, 200 into 10, समझे के नहीं, ऐसे ही plus 400 into 5 later के लिए, plus क्यों किया, क्योंकि village x का total निकाल रहा हूँ, plus 200 into 15 announcement by speaker, ऐसे कर लो, है न, बिना matrix के ही हो जाएगा, वैसे भी तो MCQ है, कौन आपके step देखने वाला है, कोई भी नहीं, लेकिन फिलहाल मैं matrix method से आपको करान वाला हूँ, चलिए जरा, मैं यहाँ पर आपको लेके आता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान रखना, 10, 5, 15, 10, 5, 15, यानि यहाँ पर यह खर्चों की बात हो रही है, तो यहाँ पर यह हो गया आपका 10, यह 5, और यह 15, ठीक है, अचा यहाँ पर village x, village y, और village z का, हम यह यहाँ पर देख लेते हैं बई, एक तो आपका house call था, एक आपका later वाला काम था, और एक आपका announcement by speaker था, ठीक है, village x में देखते हैं बई, कितने लोग हैं, मतलब कितने घर हैं, तो 200, 400 और 200, है न, यहाँ पर 200, यहाँ 400, और यहाँ पर 200, फिर village y का देखो, 350, 600, और फिर से 300, तो यहाँ 350, यह आपका 600, और यह आपका 300, ठीक है बच्चो, अगला है आपका 225, 375, एक सेकिंड, 225, 375, और फिर last वाला है 150, चलो जी, इसको हमने लिख लिया, अब multiplication स्टार्ट करो, चलो जी, फटा फट, यानि देखो, यहाँ पर यह 3 by 3 है, और यह आपका 3 by 1 है, multiply क करेंगे 3 by 1 का, एक matrix मिल जाएगा, चलिए, काम सुरू करते हैं, 200 into 10, यानि यह तो आपका 2000 बन ही गया, 400 into 5, यानि यह भी आपका 2000 बन गया, अब यहाँ 200 into 15 है, तो 15 into 30, और 20 यहाँ पर आ जाएगा, 350 into 10, यानि यह बनेगा आपका 3500, यहाँ पर आपका 6 से 5 जा 30, और यहा पर 2 zeros, 225 into 10, यानि 2250, प्लस 375 into 5, तो यहाँ पर 55 जा क्या बनेगा, 25, carry 2, 57 जा 35, 35 and 2, यानि 37, carry 3, 5, 3 जा 15 and 3, यानि 18 हो जाएगा, ठीक है बच्चों, यहाँ पर अब यह 150 into 15, यानि यह 225 और यह 0, है ना, मैंने क्या किया, 150 को ऐसे लिखा, समझे, यहाँ देखो, यह त 225 और यह आपका 0, इस तरीके से, इन सभी को यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ, एड करने वाला हूँ, जो भी आएगा देख लेंगे, 224 प्लस 3, यानि यह 7000 आ जाएगा, यह आपके विलेज X का कोस्ट हुआ, समझे, यहाँ पर यह साड़े 3000, यहाँ से 500 गये, 4000, 4000, 4000, यह आपका 11000 हो गया, यानि यह विलेज Y का कोस्ट हुआ, समझे, अच्छा यहाँ पर देखो, यह 250 और यहाँ से भी 250, यानि यह बन गया 4500, है कि नहीं, तो 4500 में 1875 को एड करो, यहाँ पर 5 और यह 7 बिल्कुल से, 85 यानि 13 का 3, carry 1, 4, 1, 5, and यह 6, यानि इस तरीके से आज जाएगा, यह विलेज Z का हुआ, बात समझा रही है सभी को, clear है, तो 3 वाला तो आपको यहीं पर देख रहा होगा, 3 वाला यानि विलेज Z वाला पूछा है, विलेज Z का यहाँ पर क्या रखा है बच्छो, 6375, मतलब यह देखो, option C, समझे कि नहीं, यानि 3 का तो option C सही हो clear, अच्छा, 11,000 और यहाँ 7,000 विलेज Y और X के लिए respectively, तो यहाँ विलेज Y का देखते हैं बेटा, 11,000 कहाँ पर है, यह देखो जी, यह देखो, यानि यहाँ पर यह second वाले का अंसर आ गया, option B, ठीक है, अच्छा, first वाले का 7,000 था, यह देखो जी, है कि नहीं, यानि य first वाले का A, second वाले का B, और third village का यहाँ पर C हो गया, आप चेक कर सकते हैं, चलिए मैं highlight करता हूँ, A, यहाँ पर B, और यहाँ पर यह C, इस तरीके से, ठीक है बच्छो, अब आगे वढ़ते हैं जरा, fourth part में क्या बोला हुआ है, तो fourth part में कह रहा है, the total cost in rupees incurred by the NGO for all the three villages, अ अब तीनों villages का आपको total cost निकालना है, अगर आपको ध्यान हो, village X का था 7000, है कि नहीं, village Y का था 11000, don't worry मैं अभी आपको दिखा दूँगा, और यह था देखो इस तरीके से, इन सभी को add कर दो, इन सभी को add कर दो, यहाँ पर check कर लो, यही था, ठीक है न, चलिए, add करते है तो यह 5 और यह 7 और यह 300, यानि यह आपका 3 ही रहेगा, यहाँ पर 6 प्लस 1, 7 प्लस 7, यानि 14 का 4, carry 1 और एक 1 पहले से, यानि इस तरीके से, 24,375 और यह आपका rupees में है, बच्चो, यह आपका पूरा rupees में है, तो 4th का कौन से वाला option ऐसा ही दिख रहा है, ध्यान से देखन नजरों का धोखा ना हो जाए, यहाँ देखो जरा इस option को, मैंने सारे options इस तरीके से दिये हैं, कि बच्चे confusion में कहीं उपर नीचे चले जाए हैं, गलती हो जाए, anyway, तो यह आपके 4th का answer हो गया, option B, ठीक है बच्चो, अब आगे बढ़ें, 5th part को भी देख लेते हैं, वो about this noble cause of the NGO, they decided to reduce the cost per letter to rupees 1 from rupees 5, इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ देखो ध्यान से, cost per letter क्या था, एक लेटर पर cost था 5 रूपीज, तो इंडिया पोस्ट ने सोचा कि यह तो बहुती noble cause है, यह तो बहुत noble cause है, जो NGO यहाँ पर कर रही है, तो उन्होंने यहाँ पर later का cost कम कर दिया समझे, एक रूपए कर दिया, then the cost incurred for the NGA for dropping letters in all three villages, यानि तीनों ही village में later, अगर post करना हो, आज की situation में जहाँ पर अब price 1 रूपीज हो चुका है per letter, समझे, तो इस situation में तीनों village में, तीनों village में जो later डाला जाएगा, उसका cost क्या आएगा, यह आपसे पूछा है, हम यहाँ के through communication, यहाँ पर जो किया गया, यह देखो, यह later के through तीनों village में communication किया गया, यानि 400 प्लस 600 प्लस 375, यानि मैंने क्या बोला, 400 प्लस 600 प्लस 375, यानि यहाँ पर total इतने later यहाँ पर भेजे गए, अब क्योंकि एक later पर जो cost है, वो 1 रूपीज हो रहा है, तो इतने later पर कित reply करेंगे 1 से, तो इतना ही रह जाएगा, समझे, अब इसको check कर लो, यानि 5th का कौन से वाला option सही हो गया बच्चो, तो 5th का पहला option सही हो गया, यानि यहाँ पर option A of 5th part is correct, ठीक है बच्चो, तो बस इसी के साथ आप लोगों का case study type के सारे question जो यहाँ पर है, यानि 5 question हमने complete कर लिए है, ठीक है बच्चो, अब मैं आपको लेके चलता हूँ, यह बताने कि मेरी books आपको किस तरीके से मिल सकती है, अब यहाँ पर details तो आपको screen पर दिखी रही होंगी, है ना, देखो, यह जो math mission वाली book है ना बिटा, यह chapter wise mcq जिसमें case study भी है, assertion reasoning questions भी है, math barrier test भी ह यह वाली book तो आपको Amazon पे मिल जाएगी, यह book आपको Amazon पे मिल जाएगी, समझें, यह वाली book जिसका नाम है math mission, यहाँ नाम देख पा रहे होंगे आप, ठीक है, अच्छा, जैसा कि मैंने कहा, अगर आपने यह book time पे, यानि अगस्त में या September के first, second week तक ले ली हो, तो आप यह book या तो खतम कर चुके होंगे, या खतम करने वाले होंगे, तो अब latest pattern के उपर based sample paper करने का time है, है ना, अगर अभी आप लोगों का यह वाला book रहता है, कहने का मतलब, अगर अभी आपका यह math mission वाला chapter वाज MCQ वाला book रहता है, मतलब इसमें अभी आपने completion नहीं किया है तो पहले इसको complete कर लो, लेकिन last में कम से कम 10 से 15 दिन पहले आपको sample paper वाले book पे switch हो जाना है, sample paper latest pattern के उपर आपको जरूर करने हैं, और ये book order करने के लिए आप लोग मुझे whatsapp कर सकते हैं, इस number पे, number आपको screen पे देखी रहा होगा, यहाँ पर total आपको 13 sample paper मिलेंगे, जिस में 10 paper with solution होंगे, जो मैंने बनाये हैं, जिनको हम pleasure test series बोलते हैं, PTS1 से PTS10 समझे, complete solution, दो paper यानि PTS11 और PTS12 वो without solution होंगे, answer की दे रखा होगा, OMR sheet भी होगी, वो आपकी practice के लिए हैं, उनके solution आपको YouTube में discuss करके दूँगा, ठीक है, यह तो 12 paper हुए, तेरवा कौन सा है, तेरवा CBSE का official sample question paper है, जो कि 2nd September को CBSE ने issue किया था, for the term first examination, ठीक है बच्चों, तो बस इस तरीके से आप इन दोनों book को परचेज कर सकते हैं, और अपनी preparation को boost कर सकते हैं, ठीक है, आप मिलते हैं next lecture में, तब तक चलिए जड़ा मैं आप लोगों को अपनी और भी books से introduce करवा देता हू Here we go जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं, इस link को अपने browser में डाल सकते हो, या पर इस video का description box चेक कर लेना, आपको free PDF chapter मिल जाएगा बच्चों, अच्छा, class 12th की mathematician book, जैसा कि आप यहां पर देख पा रहे हैं बच्चों, यह book 13th revised edition में है, और यह book आपके board exams, as well as entrance exam, दोनों type की preparation को ध्यान में रखते हुए बनाई गई है, this book is written for the academic session 21 to 22, as per the competency-based education, that's why it includes case study questions also, moreover, this book also has been given with the detailed solution for each exercises question of each and every chapter, क्या यहां पर भी 3 chapters है, बिल्कुल, यहां पर तो 2-2 chapters आपको free मिलने वाले हैं, यानि chapter 3 of your NCRD, matrix वाला topic देख लो यहां पर, और chapter 7 of your NCRD, यानि integration वाला chapter ठीक है, और यह link आपको इस वीडियो के description box लोई मैंने डाल के दिये हुए है, ठीक है बच्चों, अब मैं जरा आपको कुछ और publication भी और क्या है हमारे पास, यह हमारा CBSE का chapter wise PY की वाला book है, यह वाला, समझे, और यह क्या है, यह CBSE के previous year के sold paper वाली book है, लेकिन इसमें latest pattern based sample question paper भी add किये जाते हैं, अगर आप लोग अपनी book को order करना चाहते हैं, तो books order करने के लिए आप इस whatsapp number पे message कर सकते हैं, आप लोगों क सब्सक्राइब तो कर लिया है न, हंजी, बहुत बढ़िया, very good, सब्सक्राइब तो कर लिया है न, ना जी, ना जी क्यों, इस चैनल को सब्सक्राइब करके, bell notification प्रेस कर लेना, ताकि हर वीडियो की update आप लोगों को time to time मिलती रहें, और फिर इस वीडियो को like करने के बाद इस वीडियो का अपने सभी classmates के साथ भी share कर देना, ठीक है बच्चो, चलिए बच्चो इसी के साथ, I am going to wind up the session for now, this is Opie Gupta, your math mentor on this beautiful channel of yours, that is Mathematicia by Opie Gupta, signing off for the day, let's meet in the next class, till then, be good, take care, all the best, thank you. झाल